नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM SINHA और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम समझते हैं कल 22 August 2023 कैसा बीतने वाला है और आपकी सुविधा के लिए पंचांग को डिस्प्ले में दिखाया जा रहा है। कल श्रावण शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि रहने वाली है और चंद्रमा चित्रा नक्षत्र में भ्रमण करेंगे और चित्रा नक्षत्र जो रहेगा वो छह बजकर इकतीस मिनट तक प्रातःकाल तक रहेंगे और चित्रा नक्षत्र का स्वामी केतु होता है। इस नक्षत्र के बाद ये स्वाति नक्षत्र में प्रातःकाल छह बजकर इकतीस मिनट के बाद प्रारंभ हो जाएंगे। इनका नक्षत्र परिवर्तन होगा और स्वाति नक्षत्र में जब ये जाएंगे, जिसका स्वामी शुक्र है, आप, आप पर कैसा प्रभाव करेगा, क्योंकि शुक्र का नक्षत्र भी रहेगा और शुक्र की राशि तुला पे ही चंद्रमा का संचरण रहेगा। तो आइए हम समझते हैं प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। स्टार्ट करते हैं मेष लग्न वाले जातकों से। देखिए, आज आपको स्वास्थ्य पर बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए। परिवार के जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मन मनमुटाव होने की संभावना दिखाई दे रही है और आपके मान पद मान पद और प्रतिष्ठा में भी बढ़ोतरी होगी। कार्य क्षेत्र में आप ऊर्जावान महसूस होंगे। आर्थिक क्षेत्र में कुछ रुकावटें आएंगी, घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि रुकावटों के बाद जो है सफलता भी आपको मिलेगी। प्रेम प्रसंग के रिश्ते जो रहेंगे वो मजबूत होते हुए रहेंगे और विद्यार्थी वर्गों के लिए कहा जाए तो आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। जो भी काम करेंगे उसमें सफलता आपको मिलेगी। कुल मिलाकर बयासी प्रतिशत तक का दिन अच्छा है और नोट कर लीजिए कल का शुभ अंक पांच और शुभ रंग नीला बन रहा है। ओम नमः शिवाय का अगर आप जाप करते हैं कल के दिन तो आपका दिन अच्छा बीतेगा। वृषभ लगन की बात करते हैं। देखिए, वृषभ लगन वाले जातकों का दिन ओवरऑल अच्छा बीतने वाला है। आज आपको केवल एक ही चीज ध्यान देना है, वो भी अपने स्वास्थ्य पर। मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होता हुआ दिख रहा है। विद्यार्थी वर्गों का ध्यान पढ़ाई में नहीं लगेगा, इसलिए पढ़ाई पर ध्यान देने की पूरी पूरी आवश्यकता दिख रही है। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। कार्यालय में आपके कार्यों की सराहना की जाएगी और आज आपको प्रत्येक कार्यों में सफलता मिलते हुए दिख रही है।
फाइनेंशियली रूप से थोड़ी सी कमजोर स्थिति कल के दिन जरूर बन रही है। सतहत्तर प्रतिशत तक का दिन अच्छा है। शुभ अंक नौ और शुभ रंग लाल बन रहा है। गरीबों को अगर किसी तरीके का दान कर देते हैं, पुण्य का काम करते हैं, तो कल आपको आपके कार्यों में सफलता मिलेगी। मिथुन लगन की बात करते हैं। देखिए, आपका स्वास्थ्य सामान्य रूप से अच्छा रहेगा, लेकिन त्वचा संबंधित किसी प्रकार की विकार उत्पन्न हो सकती है। परिवार में छोटे भाई बहनों का आपको सहयोग मिलने वाला है। जीवन साथी के साथ आज का दिन आपका सामान्य रहने वाला है। कार्य व्यवसाय में आपको बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे, नकारात्मक परिणाम ही दिखाई दे रहे हैं मुझे, लेकिन फिर भी आर्थिक स्थिति अच्छी बनी रहेगी। प्रेम प्रसंग में मधुरता बनी रहने वाली है। कुल मिलाकर कहा जाए तो सत्तर प्रतिशत तक का दिन आपके लिए अच्छा है। शुभ अंक दो और शुभ रंग काला बन रहा है। उपाय के लिए आपको भगवान शिव जी की आराधना करनी चाहिए। कर्क लग्न की बात करते हैं। देखिए, आपका स्वास्थ्य पहले से बेहतर रहेगा, लेकिन परिवार में किसी बात को लेकर विवाद बढ़ेंगे, आय के साधन बढ़ेंगे और आपको भाग्य का आंशिक रूप से सहयोग भी मिलने वाला है। ज्ञान अर्जन में कुछ रुकावटें मिलेंगी, परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। कुल मिलाकर कहा जाए तो दिन 79% तक अच्छा ही रहेगा। शुभ अंक छह, शुभ रंग स्लेटी बन रहा है। और उपाय के लिए आपको आज के दिन तांबे या सोने के पात्र में जल का अगर आप सेवन करते तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सिंह लग्न की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य के प्रति सबसे पहले सचेत रहिए। परिवार में मनमुटाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है और जीवन साथी भी इस समय आपको सहयोग नहीं देंगे। आर्थिक स्थिति के क्षेत्र में हालांकि प्रयास उत्तम रहेगा। दैनिक रोजगार के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, रुके हुए कार्यों की पूर्ति होगी, ये सभी चीज पॉजिटिव है। लेकिन आपको जो ऊपर की चीजें बताई गई हैं उसमें आपको थोड़ा ध्यान देना चाहिए। परिवार में खुशियों का वातावरण ओवरऑल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अड़सठ प्रतिशत तक का दिन अच्छा रहेगा। शुभ अंक आपका सात और शुभ रंग आपका सफेद बन रहा है। आदित्य हृदय स्रोत का पाठ कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। कन्या लग्न की बात करते हैं। देखिए, आज का दिन औसत से अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी के साथ स्वास्थ्य में कुछ गिरावटें उत्पन्न हो सकती है। आर्थिक क्षेत्र में खर्च अधिकतम बढ़ सकते हैं। घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा, लेकिन शेयर सट्टा लॉटरी से दूर रहिए, भाग्य पूरा सहयोग नहीं देने वाला है। कार्य क्षेत्र में कुछ रुकावटें आ सकती है। कल कुल मिलाकर कहा जाए तो चौरासी प्रतिशत तक का दिन अच्छा है। शुभ अंक चार, शुभ रंग हरा है। उपाय के लिए आपको अपने मस्तक पर सफेद चंदन का तिलक करें तो आपका दिन अच्छा बीतेगा।
तुला लग्न की बात करते हैं। आपका स्वास्थ्य पहले से बेहतर रहेगा। परिवार में आपको अपने माता का सहयोग मिलेगा या माता तुल्य लोगों का सहयोग मिलेगा। प्रेम प्रसंग बढ़ेंगे। व्यापार अगर आप साझेदारी में कर रहे हैं तो उसमें भी आपको अच्छे परिणाम कल के दिन दे, दिखाई दे रहे हैं, मिलेंगे। भाग्य का आंशिक रूप से सहयोग मिलने वाला, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो दिन 88% तक उत्तम रहेगा। कल का शुभ अंक 3, शुभ रंग नारंगी बन रहा है। आपको नियमित रूप से गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए, जिससे दिन आपका अच्छा बीते। वृश्चिक लगन की बात करते हैं। देखिए, आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए। रुके हुए कार्यों में सफलता तो मिलेगी, लेकिन वाहन चलाते समय सावधानी बरतिए, अकस्मात चोट चपेट लगने की संभावना बनती है। परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा जो आपके लिए पॉजिटिव है। कार्य क्षेत्र में भी पॉजिटिव परिणाम आपको मिलेंगे, भाग्य साथ देगा, इसलिए शेयर सट्टा में भी लाभ मिलने की संभावना बन रही है। कुल मिलाकर कहा जाए तो 82% तक का दिन अच्छा है। शुभ अंक 9 और शुभ रंग आसमानी बन रहा है। आज के दिन आप पक्षियों को 5 टाइप के अनाज मिलाकर अगर खिलाते हैं तो दिन अच्छा बीतेगा। धनु लग्न की बात करते हैं। देखिए, आज के दिन आपका स्वास्थ्य अति उत्तम रहेगा और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि छोटे भाई बहनों का सहयोग आपको मिलेगा। परिवार में खुशियां ही खुशियां आपको दिखाई देंगी। धन अर्जन के क्षेत्र में हालांकि कुछ रुकावटें आ सकती है। जीवन साथी के साथ दिन जो रहने वाला सामान्य रहेगा। वार्तालाप करते समय वाणी पर संयमित रखिए, नहीं तो वाद विवाद का सामना करना पड़ सकता है और कार्य क्षेत्र में यह सामना ज्यादा होगा। कुल मिलाकर 88% तक का दिन आपके लिए फिर भी अच्छा है। शुभ अंक 8 और शुभ रंग नारंगी बन रहा है। उपाय के लिए आपको विष्णु जी की आराधना करना चाहिए। मकर लगन की बात करते हैं। देखिए, आज का दिन आपका सामान्य बीतने वाला है। स्वास्थ्य पहले से बेहतर होगा। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलने वाला है। किसी भी प्रकार के वाद विवाद से अगर आप दूर रहते हैं तो आपके लिए ये अच्छा इंडिकेशन रहेगा। कार्य, व्यवसाय एवं धन को लेकर आज का दिन सामान्य ही रहने वाला है। आज के दिन कोई भी नया निवेश ना कीजिए। आज धार्मिक यात्राओं के योग बन रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि पूजा पाठ की जो लोग नहीं करते हैं उनको जरूर करना चाहिए। और 82% तक का दिन अच्छा है। शुभ अंक 9, शुभ रंग आसमानी बन रहा है। आपको गणेश जी को मूंग के लड्डू का अगर भोग लगाते हैं तो दिन श्रेष्ठ बीतेगा। कुंभ लग्न की बात करते हैं।
देखिए, आपका दिन सामान्य से अच्छा रहेगा, इसमें डाउट ही नहीं है। परिवार में बड़े भाई बहनों का सहयोग मिलेगा। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मनमुटाव हो सकता है। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। शेयर, सट्टा, लॉटरी इत्यादि से दूर रहें क्योंकि भाग्य साथ नहीं देगा। किसी प्रकार के वाद विवाद से आपको दूर रहना चाहिए। ओवरऑल पचासी प्रतिशत का दिन आपके लिए अच्छा ही दिखाई दे रहा है। शुभ अंक छह और शुभ रंग मैरून बन रहा है। और उपाय के लिए आपको शनि देव की आराधना करनी चाहिए। मीन लग्न की बात करते हैं। देखिए, आपका दिन सामान्य से अच्छा रहने वाला है। परिवार में छोटे भाई बहनों के साथ वाद विवाद की स्थिति अकस्मात बन सकती है, लेकिन जीवन साथी के साथ संबंध आपके मधुर रहेंगे। आर्थिक क्षेत्र में आज आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। प्रेम प्रसंग में मधुरता बनी रहेगी। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। कुल मिलाकर कहा जाए तो 80% तक का दिन मुझे अच्छा दिखाई दे रहा है। शुभ अंक तीन और शुभ रंग भूरा बन रहा है। उपाय के लिए आपको माँ दुर्गा की आराधना कीजिए या दुर्गा सप्तशती की पूजा करते हैं, पाठ करते हैं तो आपके लिए अच्छा दिन रहने वाला है। तो ये था पूरा mesh se lekar meen लग्न वाले जातकों का कल 22 August 2023 श्रावण शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि का dainik rashifal. आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM SINHA. ओम नमः शिवाय।